धर्म शास्त्रों में मनुस्मृति का अपना एक मुख्य स्थान है। समाज को सही राह और ज्ञान प्रदान करने के लिए मनुस्मृति की नीतियां बहुत महत्वपूर्ण मानी गई हैं। इन्हीं नीतियों का पालन करके मनुष्य जीवन में कई सारे लाभ ले सकता है। तो आज हम सभी जानते हैं मनुस्मृति से ही पांच मुख्य नीतियों के बारे में, जिनका ख्याल रख करके जीवन को बेहतर बनाया जा सकता है और कई सारी मुसीबतों से बचा जा सकता है। स्वागत है आप सभी के अपने इस यूट्यूब चैनल JIWAN JINE KI KLA में। आइए पहले नीति जानते हैं। पहला है शब्द। जी हाँ, कहा जाता है कि शब्द बाणों की तरह होते हैं। मुंह से निकला हुआ शब्द और धनुष से निकला हुआ बाण वापस नहीं लिया जा सकता, इसीलिए उनका प्रयोग सोच समझ करके करना चाहिए। बिना सोचे समझे प्रयोग किए गए शब्दों से मनुष्य अपना नुकसान कर बैठता है। कई बार गुस्से में मनुष्य वो बातें बोल जाता है जो उसे बिल्कुल नहीं कहनी चाहिए, जिनकी वजह से वह दोष का भी पात्र बन जाता है। इसीलिए मनुष्य को हमेशा ही शब्दों का प्रयोग बहुत सोच समझ करके करना चाहिए। दूसरी नीति है स्पर्श। जी हाँ, अगर किसी मनुष्य के ऊपर काम भाव हावी हो जाता है तो वह मनुष्य अपने वश से बाहर हो जाता है। कामी व्यक्ति के लिए अच्छा बुरा कुछ नहीं होता है। काम भावना से पीड़ित मनुष्य अपनी इच्छाएं पूरी करने के लिए किसी के साथ भी बुरा व्यवहार कर सकता है। ऐसी भावना उसे दोषी बनने पर भी मजबूर कर सकती है। इसीलिए मनुष्य को कभी ऐसी भावनाओं के अधीन नहीं होना चाहिए। तीसरा है रूप। किसी के रूप सौंदर्य से आकर्षित होने पर मनुष्य के मन में उसे पाने की चाह जगने लगती है। रूप सौंदर्य के वश में होकर के मनुष्य हर काम में उस व्यक्ति का साथ लेने लगता है। अपनी आंखों पर नियंत्रण होना चाहिए। हम क्या देखें और किस भाव से देखें, इस बात का निर्णय हमें अपनी बुद्धि से लेना है। जब इंसान बिना विवेक के अपनी आंखों का उपयोग करता है तो ऐसी स्थिति में वह सही गलत की पहचान नहीं कर पाता है और कई बार दोष का भी भागी बन जाता है ऐसे में। इसके अलावा रस। जी हाँ, जिस इंसान का अपनी जुबान पर काबू नहीं होता है, जो सिर्फ स्वाद के लिए ही खाना खोजता है, ऐसा इंसान जल्दी बीमारियों की गिरफ्त में आ जाता है। वो हमेशा ही अपना नुकसान करता है। जुबान को वश में करने की बजाय वह खुद उसके वश में हो जाता है। ऐसा इंसान सिर्फ स्वाद के चक्कर में अपनी सेहत से समझौता करता रहता है और इसी वजह से कई सारी बीमारियों का शिकार खुद होता चला जाता है। इसके अलावा गंध। जी हाँ, नासिका यानी कि हमारी नाक भी हमारी पांच इंद्रियों में से बहुत महत्वपूर्ण है।
सांस लेने के अलावा यह सूंघने का भी कार्य करती है। अक्सर इंसान किसी चीज़ के पीछे तीन कारणों से ही पड़ता है, या तो उसका रंग रूप और आकृति देखकर, उसके स्वाद के कारण, या फिर उसकी गंध के कारण। कई बार अच्छी महक वाली वस्तुएं भी स्वास्थ्य के लिए बहुत हानिकारक होती हैं। हमें अपनी नाक पर भी नियंत्रण रखना चाहिए जिससे नुकसान से बचा जा सके। तो मनुस्मृति की ये पांच बातें बहुत महत्वपूर्ण हैं। इनका जो ख्याल रखते हैं वो जीवन में सक्सेस और सफल होते हैं, बहुत सारी मुसीबत से बचे रहते हैं। आज की वीडियो रही ऐसी ही नई वीडियो इस चैनल के माध्यम से हम लेकर के आते रहते हैं। तो नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट कर दीजिए ताकि अन्य लोगों तक पहुंच सके। फिलहाल आज के इस video में इतना ही, विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में। तब तक आप सभी खुश रहें, आनंदित रहें, प्रेम से बोलें हर हर महादेव।